Why market was down yesterday, ये एक बड़ा सवाल है। कल मार्केट कुछ 2000 पॉइंट से नीचे गिरा था। Sensex मिनिमम 2000 पॉइंट से और nifty मिनिमम 468 पॉइंट से नीचे आया। अब इस गिरावट के बहुत से रीजंस बताए जा रहे हैं, जिनमें से एक मेजर रीजन है रशिया और यूक्रेन के बीच का कॉन्फ्लिक्ट, जिससे ग्लोबल मार्केट्स पर अफेक्ट पड़ता नजर आ सकता है। फर्दर inflation पर असर दिख सकता है, क्योंकि इन दोनों ही कंट्रीज में से ट्रेड होने वाले प्रोडक्ट्स के प्राइसेस पर भी इफेक्ट पड़ सकता है। ऑयल मार्केट्स भी अफेक्ट हो सकती है और इस बात पर जेपी मॉर्गन का कहना है कि 150 डॉलर पर बैरल से प्राइस इंक्रीज हो सकता है क्रूड ऑयल का, जिसके कारण GDP डिक्रीज हो सकती है और inflation तो सीधा डबल होने की तादाद में है to 7.2%। Crude oil one of the most essential products जो ग्लोबली ट्रेड होता है उनमें से एक है। उसके प्राइसेस में राइज ग्लोबल लेवल पर और मेजरली इंडिया, जिसकी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट्स की डिमांड ज़्यादा ही रहती है, और क्रूड ऑयल के बढ़ते प्राइसेस हमारे देश की GDP पर असर डाल सकते हैं, जिसके कारण हमारी स्टॉक मार्केट फ्लक्चुएट करती है। ये असर हमें दिखा कल मार्केट सिनेरियो पर। इसी के साथ कई बड़े ब्रांड्स जैसे जोमैटो, टाइटन, एचडीएफसी जैसे और भी कई स्टॉक्स क्रैश हुए। मार्केट फ्लक्चुएशंस बहुत से रीजन पर डिपेंड करता है दोस्तों, और Sensex या nifty में कोई भी अप्स एंड डाउन्स किसी एक दिन की एक्टिविटी से नहीं होते हैं। ये सर्कमस्टांसेस एक बिल्डअप होता है जो हमें किसी भी दिन स्टॉक मार्केट पर नजर आ सकता है। तो अगर आप भी एक पोटेंशियल इन्वेस्टर है तो ऐसे मार्केट सेंटिमेंट्स पर ज़रूर नज़र बनाए रखें। अगर आप ऐसे और भी लेटेस्ट अपडेट जानना चाहते हैं तो हमें Planify पर ज़रूर फॉलो करें।